दून सेंट्रल स्कूल में दूसरे दिन पे चला विरोध प्रदर्शन, छात्रों के परिजरों का आरोब दिया गया था आजवाशन छात्रों के स्कूल पहुंचते ही सिक्षन नहीं दिखे स्कूल में छात्रों ने रोट को किया जाम घंटों चला रोट पर प्रदर्शन बड़ा बजार थाना पुलिस के आकर रोट जाम को हटाया गया पताया जाता है कि सिम्रस्ट्रेस्ट हाउस चौक स्थित दून सेंडरल स्कूल के छात्रों के द्वारा प्री पोट के अधार पर छात्रों को नमबर नहीं दिये जाने को लेकर दूसरे दिन रोट पर विरोध प्रदर्शन किया गया जहां चात्र और चात्राओं के द्वारा नारे बाजी भी की गई और वहनों का अवगवन भी घंटों तक बाधित किया गया और फिर वहीं चात्र और उनके परीजनों के द्वारा यह बोला गया कि प्रिंसिपल के द्वारा दिये गए आश्वाशन के बाद भी किसी तरह का कोई जवाब नहीं मिला और फिर गारजियन के द्वारा बड़ा बाजार थाने में स्कूल के रवया को लेकर आवईदन दिया गया और जैसा की अभी बोला गया कि हम अपने चात्रों के उजवल भविशे को बिगरता देखकर चुप नहीं बैठेंगे विधायक मनीच जैसवाल से भी मिलकर अपनी आप बीती बताएंगे और ऐसा ही चलता रहा तो स्कूल के द्वारा दी गई इतने कम नंबरों में हमारे बच्चों का एड्मिशन अच्छे कॉलेज़ों में कैसे होगा आईए अब देखते हैं छातर और उनके परीचनों के द्वारा विरोध प्रदशन के बार सिक्षा मंत्री क्या कुछ संग्यान लेते हैं हजारी बाग सी सुनों की स्री की जिपोर्ट कर देखते हैं हमारा नंबर बहुत कम दिया बोर्ट में स्कूल वालों ने जो नंबर बेजा पूरा नंबर का गोड़ाला किया गया यहां से हमारे स्कूल के मैनेजमेंट लोग कह रहे हैं कि हमने नंबर सही बेजा है हमारा नंबर मुनम स्कूल कमकी यह और कमकिया तो स्कूल मेलिधमेंट थे मुनम के पास कि नहीं ले जा रहा है पर नहीं लगता है। É पूरा करियर बरबाद कर दिया गया, पीबोड में कुछ नमबर देके बोड रिजर्ट में कुछ और नमबर आधिरा, हमारा एट्मिशन नहीं हो भा रहा है आपके वज़े से, स्कूल के तरफ से, हमें सी बीएजे से भी वही नमबर चाहिए, हमारा जो ओरिजिनल माक्षे से नमबर था, प्रीबोड का, हमें वही नमबर रखने वोड की रिजर्ट में भी चाहिए, और हम यहीं माँ कर रहे हैं, और अगर ऐसा नहीं हुआ, तो हम तब तक घर ना देंग तो हम तो इस दिजिएगा, आप एक्जाम का डेख निता लेगा, फिर हम लोग एक्जाम लिखने सेंटर में जाएंगे, हाड़ वेज़ को बीड का रहा है, अगर हमें पोरोना पॉजेटिव हो गया, तो क्या आप रिक्स्क लीजिएगा, हम लोग अभी 18 शर्ट के विजि कि अपक्र मांक का रहा है कि ये लोग वराभ होने का अब क्या मांग कर रहे हैं, कि ये लोग को रिखेंद मिले, आप अबった रिक्सा लेह regression मंहाइज, आप बहुत अब कव्रद हो बाक्र होने लेकर आप तो कु्छी अब्ड़ वराभ होने आप क्या मांक कर रहे हैं? करेंगे जो डूंप पब्लिक स्कूल आप देख रहें दूंप पब्लिक स्कूल से और उनके साथ मीटिंग करेंगे या आप पी रिवीजन के लिए बताना है तो हम आपको बताएंगे, कल मुझे साम को मैसेज आता है, दून सेंटर स्कूल के प्रिंसिपल के तरफ से, कि हमने बात किये, लेकिन जो मुनम पब्लिक स्कूल के जो हेड है, वो 15 दिन के बाद आएंगे, उनके बाद हम ये लोग कोई भी केस पाइल करेंगे, तो 15 दिन तका वेट कीजिए, अब ये तो मामला सांथ करने के लिए किया जा रहा है सर, ठीक है, हमको प्रॉब्लम ये भी है सर, कि CBSC ने कट अफ करके कैसे 97 को 60% कर दिया, CBSC कैसे जज कर सकता है स्टूडेंट को, स्टूडेंट को स्कूल जानता है, ना कि CBSC, तो आपने आज पहले दिया अभी 97% freeboard का result आज सर, ठीक है, और आया है 62% student का, cut up कोई भी college का पकड़ लिए, हजारी बाग में 65 से उपर है, तो हम बच्चों का admission करवाए तो करवाए कैसे, हमारा problem ये है, marks नहीं है सर, basis आप तो कम से कम decide कीजिए, या तो cut up नीचे करवा दिए कम से कम, या फिर हमारे student क marks तो बढ़ाई है, अब marks बढ़ाने के लिए नहीं बोल रहा है, जो merit student है, उनका marks बढ़ाने बोल रहा है, 97 का 60% कैसे justified है, आप ये बताईए,